Hello friends, this is SP. Welcome to अधिगममंच। We are present here with another new session. Friends, इस सेशन में आज जो हम करने वाले हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम्स क्वेश्चंस, ठीक है, जो विगत परीक्षाओं में CTET आया हुआ है उसके क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हम जो आज करने वाले हैं 2019, जो कि दिसंबर में पूछा गया, लास्ट ईयर जो दिसंबर में एग्जाम हुआ, जो फर्स्ट पेपर है उसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं ये इम्पोर्टेंट सेशन। ये रहा इस सेशन का पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन की यदि हम बात करते हैं, the most critical period of acquisition and development of language is, यानी कि भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है। बच्चे के, किसी भी बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषा विकास के अर्जन की यदि हम बात करें तो कौन सी एक स्टेज है जो सबसे इम्पोर्टेंट या संवेदनशील रहने वाली है? जन्म से पूर्व की अवस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था या फिर किशोर अवस्था। फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट रहेगा यदि हम भाषा अर्जन की बात करते हैं, ठीक है। ये क्यों रहेगा अब देख लीजिए, क्योंकि जन्म से पूर्व की अवस्था की यदि हम बात करें तो इसमें जो बच्चा होता है प्रीनेटल स्टेज में बच्चा माँ के गर्भ में होता है, इसलिए माँ के गर्भ में किसी भी बच्चे का भाषा अर्जन नहीं हो सकता, क्योंकि भाषा विकास का सीधा-सीधा संबंध सोसाइटी से है, समाज से है। जब तक बच्चा समाज में नहीं आएगा उसका भाषा अर्जन नहीं हो सकता, ठीक। तो पहला इसलिए हट गया। यदि दूसरे की बात करें मध्य बाल्यावस्था, तो मध्य बाल्य अवस्था से पहले या किशोर अवस्था, किशोर अवस्था आते आते बच्चे का भाषा विकास पूर्ण रूप से हो गया होता है, या मध्य अवस्था में भी बच्चे का भाषा विकास हो रहा होता है। लेकिन यहाँ पे प्रारंभिक बाल्यावस्था की बात करें तो ये सबसे संवेदनशील अवस्था रहेगी। इसमें सबसे ज़्यादा बच्चा, बच्चा भाषा को सीखता है, ठीक है, अनुकरण द्वारा या अपने से बड़ों से वो भाषा को सीखता है। फ्रेंड्स, बाल्यावस्था की यदि हम बात करें तो दो से बारह वर्ष की जो अवस्था है उसे बाल्यावस्था माना है, ठीक। तो बाल्यावस्था को भी दो भागों में वर्गीकृत किया है। दो से छः वर्ष की अवस्था की बात करें तो प्रारंभिक बाल्यावस्था यानी कि पूर्व बाल्यावस्था, ठीक है। इसके बाद छः से बारह वर्ष की अवस्था बात करें तो उत्तर बाल्यावस्था। तो कुल मिला के दो से छः वर्ष की अवस्था सबसे संवेदनशील है भाषा अर्जन के लिए। क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट होता है। इसके साथ अब हम चलेंगे next question number two. Question number two की बात करें तो यह रहा question number two. Which of the following is a stage of moral development proposed by Lawrence Kohlberg. Lawrence Kohlberg के नैतिक विकास के जो इन्होंने सिद्धांत दिया है उससे संबंधित कौन सी एक स्टेज रहने वाली है। निम्नलिखित में से लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है। फ्रेंड्स, लॉरेंस कोहलबर्ग ने जो नैतिक विकास का संबंध दिया है 1953 में, इन्होंने अपना एक सिद्धांत दिया जिसे नैतिक विकास का सिद्धांत कहते हैं। फ्रेंड्स, इन्होंने यदि हम चरणों की बात करें, नैतिक विकास किसी बच्चे में तीन चरणों में होता है। ये थ्री लेवल्स की बात करते हैं, ठीक है। इसके बाद यदि हम स्टेज अवस्थाओं की बात करें तो ये छह अवस्थाओं की बात करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में स्टेजेस के बारे में पूछा है इसलिए हम अवस्थाओं के बारे में बात करेंगे। ये तीन चरणों की यदि हम बात करते हैं तो इनके तीन चरण हो गए, यानी कि प्री कन्वेंशनल मॉरलिटी, पूर्व परंपरागत नैतिकता जो कि चार से आठ वर्ष तक होती है। इसके बाद परंपरागत नैतिकता जो कि आठ से तेरह वर्ष तक मानी जाती है। इसके बाद परा परंपरागत नैतिकता यानी कि तेरह वर्ष से ऊपर की अवस्था में ये होती है। तो इनके तीन चरण हो गए। इन तीन चरणों में ही प्रत्येक चरण में दो दो अवस्थाएँ वर्गीकृत की हैं इन्होंने। पूर्व परंपरागत में दो हो गई, ठीक है। इसके साथ साथ दूसरे यानी कि परंपरागत में भी दो हो गई, दो स्टेज हो गई, और लास्ट जो परापरंपरागत की बात करी है उसमें भी दो हो गई। तो कुल मिला के ये छह अवस्थाओं की बात करते हैं। अब क्वेश्चन में पूछा क्या गया है? क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनके द्वारा प्रस्तावित जो नैतिक विकास की अवस्था है वो कौन सी है? तो प्रसुप्ति अवस्था, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, या फिर मूर्त संकीर्णात्मक अवस्था, या फिर उद्योग बनाम अधीनस्थ अवस्था। तो फ्रेंड्स, इनके अनुसार लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार इनकी जो एक अवस्था है वो है सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास। सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास की यदि हम बात करते हैं तो इनका जो तीसरा चरण है परापरंपरागत की यदि ये बात करते हैं तेरह वर्ष से ऊपर की अवस्था, तो उसमें इन्होंने दो स्टेजेस की ये बात करते हैं, ठीक है। तो पहली स्टेज की यदि हम बात करें तो पहली स्टेज में ये बात करते हैं यानी कि बच्चे की नैतिकता से संबंधित सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, उपयोगिता या फिर व्यक्तिगत अधिकार। इस समय बच्चे में इस तरह की नैतिकता का विकास हो गया होता है। यहाँ पे बच्चे कुछ अधिकारों को कानून से ऊपर समझते हैं, अधिकारों का संरक्षण करते हैं, यानी कि अपने जो राइट्स हैं उनका संरक्षण करने लगते हैं। वो किसी भी कानून से ऊपर अपने अधिकारों को मानने लगते हैं, ठीक है। इस तरह की नैतिकता उनमें होती है, ठीक, यानी कि अधिकारों का संरक्षण हो गया। और दूसरी स्टेज की बात करें यानी कि परापरंपरागत नैतिकता में, तो वो हो गए सार्वभौमिक नीति। सार्वभौमिक नीति मतलब हाइंस की स्टोरी की बात करते हैं जिसमें मॉरल कॉन्फ्लिक्ट आदि आते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में जो पूछा गया है उसके बारे में हम बात करेंगे। इससे संबंधित यदि आपको पूरी संपूर्ण थ्योरी नैतिक विकास से संबंधित देखनी है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सर्च करें, वहाँ पे moral development theory by Lawrence Kohlberg मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होता है, यानी कि सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, ठीक है। ये ऑप्शन इनकी स्टेज इससे संबंधित है। इसके साथ चलते हैं अब हम next question number three. Question number three era तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्राय लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है। कोई भी एक टीचर है वो क्लास में जाता है, ठीक है, तो वो लड़कियों की तुलना में लड़कों पर ज़्यादा ध्यान देता है, उसका जो ध्यान है लड़कों पर ज़्यादा है। तो यह किसका कारण है, ऐसा वो क्यों कर रहा है? ठीक है, जेंडर पक्षपात, जेंडर पहचान, जेंडर संबद्धता या फिर जेंडर समरूपता, gender bias, gender identity, gender relevance या फिर जेंडर कंस्टेंसी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यदि हम बात करें जो सैकड़ों सालों से हमारे इंडियन कल्चर, इंडियन सोसाइटी में जो चला आ रहा है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, या फिर जेंडर बायस उसे कहते हैं। जब भी लिंग के आधार पर दो लोगों में पक्षपात होने लगे, यानी कि गर्ल्स एंड बॉयज़ में, लड़की और लड़का में जो पक्षपात है उनके जेंडर के आधार पर कि ये लड़की है ये ऐसा कर सकती है, ये लड़का है ये ऐसा कर सकता है। लड़की है तो सिर्फ कला जो आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं उनमें ही इसका इंटरेस्ट रहेगा, वही पढ़ सकती है, या फिर वेट नहीं उठा सकती, या फिर लड़के हैं तो मैथमेटिक्स और साइंस पढ़ेंगे। इस तरह की जो धारणा अवधारणा चली आ रही है परंपरागत तरीके से पुराने समय से, तो उसके आधार पर एक टीचर का लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देना जो है ये उसके जेंडर पक्षपात यानी कि जेंडर बायस को दर्शाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। जब भी कोई टीचर या जब भी कोई एक इंसान लड़की और लड़का में डिस्क्रिमिनेशन करने लगे, ठीक है, तो वहाँ पे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, जेंडर पक्षपात आता है। ठीक, तो यहाँ पे पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके साथ question number four, question number four की यदि हम बात करें, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है? यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर दोनों एक ही हैं, जेंडर बायसनेस से पूछे गए हैं। वहाँ पे जेंडर बायसनेस का एक एग्जाम्पल दे दिया कि सोसाइटी में जेंडर बायसनेस, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो इसमें पूछा है कि सॉल्यूशन भी आपसे मांगा है कि इसको ख़त्म करने के लिए, ठीक है, इसको कम करने के लिए कौन सी एक पद्धति अपनाई जा सकती है। जेंडर पक्षपात के बारे में चर्चा करना, जेंडर विशिष्ट भूमिका को महत्व देना, जेंडर पृथक खेल समूह बनाना या फिर जेंडर पृथक बैठने की व्यवस्था करना। तो किस पद्धति के अनुसार जेंडर बायसनेस को कम किया जा सकता है? यदि हम पृथक बैठने की बात करें, लड़की और लड़का को अलग-अलग ग्रुप में बैठा दिया जाए तो इससे जेंडर बायसनेस कम नहीं होगा और ज़्यादा बढ़ेगा। जो पुराने समय से इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन चला आ रहा है, ठीक है, क्लासेस में आज भी आपने देखा होगा कि लड़की को अलग रो में बैठाते हैं और बॉयज़ को अलग, तो इस तरह से जेंडर डिस्क्रिमिनेशन खत्म ना होकर और बढ़ेगा। ठीक है, उनके अंदर भी एक बायसनेस आएगी कि नहीं, लड़के अलग रहेंगे और लड़कियाँ अलग रहेंगी। या पृथक खेल समूह बनाना, ऑप्शन थ्री कहता है नहीं, ऐसा भी नहीं। ये उनकी विशिष्ट भूमिकाओं को महत्व देना, उनकी जो विशिष्ट भूमिका रहती है उन पर महत्व देना कि लड़की इस तरह की कॉस्ट्यूम, कॉस्ट्यूम मतलब इस तरह के यूनिफॉर्म या ड्रेसेस पहनेंगे, लड़कियाँ जींस नहीं पहन सकती, ठीक है, साड़ी पहनेंगे या सूट सलवार पहनेंगे, लड़के जींस आदि सभी पहन सकते हैं। या फिर लड़के साइंस और मैथ्स पढ़ सकते हैं, लड़कियाँ आर्ट पढ़ेंगे। इस तरह की जो अवधारणाएँ बनी हुई हैं, ठीक है, उनसे जो जेंडर बायसनेस है वो कम ना होने के बजाय और बढ़ेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि पहला बिल्कुल करेक्ट रहेगा, जेंडर पक्षपात के बारे में चर्चा करना, यानी कि डिस्कशन अबाउट जेंडर बायस। यदि हम जेंडर पक्षपात, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में चर्चा करेंगे, खुले मन से बच्चों के साथ इसे साझा करेंगे और बताएंगे कि ये पुराने समय से जो चली आ रही चीज़ें ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है, तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि ये जो पद्धति है उचित रहेगी, जिससे जेंडर बायसनेस को हम बहुत हद तक धीरे-धीरे कम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन ए यानी कि फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके साथ question number five, question number five ये रहा, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चे को ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया है? निम्नलिखित में से कौन सा एक मनोवैज्ञानिक, कौन सा एक साइकोलॉजिस्ट ने सबसे ज़्यादा जो महत्व दिया है बच्चे के ज्ञान को अर्जित करने के लिए, ठीक है, ज्ञान का सृजन करने के लिए, यानी कि उसकी सोसाइटी और उसकी कल्चर, किस मनोवैज्ञानिक ने? जॉन बी वॉटसन ने, लेव वाइगोत्स्की ने, जीन पियाजे ने या फिर लॉरेंस कोहलबर्ग ने। फ्रेंड्स, कोहलबर्ग की यदि हम बात करें तो इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया, अभी हम एक क्वेश्चन में कर चुके हैं। पियाजे की बात करें तो ये संज्ञानात्मक विकास से संबंधित बात करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने सोसाइटी और कल्चर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी, ये कहते हैं कि बच्चा खुद एक्सप्लोर करे, खुद से ज्ञान का निर्माण बच्चा कर सकता है, ठीक है। यानी कि ये बात करते हैं बच्चे के एक्टिव एंगेजमेंट की। लेकिन यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा लेव वाइगोत्स्की। लेव वाइगोत्स्की की सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी की यदि हम बात करते हैं तो वहाँ पे ये मानते हैं कि बच्चे के, बच्चे को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने के लिए, उसके विकास को सही दिशा प्रदान करने के लिए उसकी सोसाइटी और उसका कल्चर का बहुत प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो उनकी यानी कि ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट रहेगा, लेव वाइगोत्स्की, ठीक। तो फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन टू बिल्कुल सही होता है। इसके साथ चलते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स। जिग्सॉ पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नजमा पाँच वर्ष की एक बच्ची है, कितने फाइव ईयर ओल्ड एक स्टूडेंट्स हैं जो कि एक जिग्सॉ पहेली सॉल्व कर रही है। पहेली मतलब उसके पास खिलौने हैं जो टुकड़े टुकड़े मतलब उसे जोड़ जोड़ के अलग अलग खिलौने बन जाते हैं। इस तरह से वो एक पजल सॉल्व कर रही है और वो खुद से बात करती है, ठीक है, स्वयं से कहती है कि नीला टुकड़ा कहाँ है, ठीक, यह वाला नहीं, गाढ़े गाढ़े रंग वाला, जिससे पूरा पूरा जो शू है, जूता है, वो तैयार हो जाएगा। इस तरह की वो बात कर रही है खुद से, ठीक है। तो इस प्रकार की वार्ता को वाइगोत्स्की किस तरह संबोधित करते हैं? दोबारा से वाइगोत्स्की से क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो वाइगोत्स्की इस तरह की वार्ता को कौन सी वार्ता मानते हैं? फ्रेंड्स, जब भी हम वाइगोत्स्की के सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी की बात करें तो वहाँ पे तीन स्पीचेस की बात करते हैं। कौन सी तीन स्पीच, तीन तरह की वार्ता की बात करते हैं। पहले ये बात करते हैं प्राइवेट स्पीच, ठीक है, दूसरी बात करते हैं सोशल स्पीच, यानी कि सोशल स्पीच, सामाजिक वार्ता। इसके बाद थर्ड, तीसरी इन्होंने की है, तीसरी की बात करते हैं साइलेंट, साइलेंट इनर स्पीच। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जब बच्चा होता है वो खुद से बातें करे छोटी उम्र में, यानी तीन से चार वर्ष की जो अवस्था रहेगी उसमें बच्चा जब खुद से बात करता है किसी पजल या खिलौनों के खिलौनों से खेलते समय, तो लेव वाइगोत्स्की ने उस स्पीच को व्यक्तिगत वार्ता कहा, यानी कि प्राइवेट स्पीच। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ये हो गई प्राइवेट स्पीच। इसके बाद ये सोशल स्पीच, जब बच्चा पाँच से छः वर्ष का होता है समाज के साथ इंटरेक्शन करने लगता है, उसका सामाजिक विकास होने लगता है, ठीक है, तो उसे इन्होंने सोशल स्पीच कहा है। इसके बाद साइलेंट इनर स्पीच, जब बच्चा खुद से यानी कि मन ही मन मंत्रणा करने लगे, खुद के साथ डिस्कशन करने लगे, तो उसे इन्होंने साइलेंट इनर स्पीच कहा है। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट जो रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि प्राइवेट स्पीच। जोर से बोलना, पाड़ या आत्मकेंद्रित वार्ता की यदि हम बात करें तो स्कैफोल्डिंग हो गई, ये पाड़ इन्हीं की थ्योरी है, यानी कि स्कैफोल्डिंग। इसके बाद आत्मकेंद्रित वार्ता, ईगोसेंट्रिक जो स्पीच है वहाँ पे ये पियाजे इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो प्राइवेट स्पीच और जो आत्मकेंद्रित है वो एक ही अवस्था की होती है, लेकिन यहाँ पे आत्मकेंद्रित वार्ता पियाजे ने दी है और प्राइवेट स्पीच जो दी है वो वाइगोत्स्की ने दी है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होता है। नेक्स्ट चलते हैं इसके साथ क्वेश्चन नंबर सेवन। ये रहा सातवां question, giving cues to children and offering support as and when needed in an example of. बच्चों को संकेत देना, बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है? फ्रेंड्स, जब बच्चे को आवश्यकता पड़ने पर टेम्परेरी हेल्प दी जाए या सहयोग दी जाए तो ये जो एग्जाम्पल रहेगा एक स्कैफोल्डिंग का रहेगा, यानी कि पाड़ का रहेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट रहेगा। यदि हम बात करें री कंडीशनिंग, रीइंफोर्समेंट का संबंध यानी कि पुनर्बलन का जो सिद्धांत है वो स्किनर ने दिया है। कंडीशनिंग की यदि हम बात करें तो यहाँ पे बात करते हैं पावलोव। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक और चीज़ क्लियर करना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स यानी पाड़ इसके फोल्डिंग हो गया, वाइगोत्स्की से संबंधित है इसके फोल्डिंग। वाइगोत्स्की जो बात करते हैं तीन तरह की बात करते हैं अपने सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी में। एक तो इन्होंने बात की है जेड पी डी की, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। इसके बाद बात करते हैं M K O, more knowledgeable other, and last में ये बात करते हैं तीसरा इसके फोल्डिंग, पहाड़ या ढांचा। फ्रेंड्स जेड पी डी क्या है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। कोई एक बच्चा है, ठीक है, कोई एक बच्चा है यदि खुद से वो 60% मार्क्स लाता है, ठीक है, यदि उसे एग्ज़ाम टाइम पे थोड़ी सी हेल्प दे दी जाए, कोई एक संकेत दे दिया जाए, आवश्यकता पड़ने पर उसे टेम्परेरी कुछ समय के लिए हेल्प दे दी जाए, तो वो उस हेल्प से 90% मार्क्स ला सकता है, यानी कि वो 60 से 90 तक बढ़ सकता है। उसके बाद उस हेल्प को हटा दिया जाए वहाँ से, ठीक है। तो वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग ये जो क्षेत्र है जो 60 से 90 तक कोई बच्चा पहुँचता है उसको ये मानते हैं जेड पी डी, विकास का संभावित क्षेत्र, यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ठीक है। अब यहाँ पे जो टेम्परेरी हेल्प दे रहा है कोई एक उससे ज़्यादा जानने वाला देगा, बड़ा दे सकता है या छोटा दे सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो उसे बोलते हैं मोर नॉलेजेबल अदर, ठीक है। जिसने टेम्परेरी हेल्प दी, चाहे वो उसका टीचर हो सकता है, छोटा भाई हो सकता है, बड़ा बड़ी बहन हो सकती है, ठीक। जैसे जब हम बच्चे को साइकिल चलाना सिखाते हैं, जब बच्चा साइकिल पे बैठ जाता है और चलाने की कोशिश करता है तो उसे पीछे से पकड़ते हैं, धीरे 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 उसे पीछे को छोड़ते हैं, ठीक है। कई बार एक समय ऐसा आता है कि हम छोड़ देते हैं और बच्चा खुद से चलाने लगता है, तो वहाँ पे वो मोर नॉलेजेबल अदर हो गया, ठीक। तो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की हमने बात की, 60 से 90 तक पहुँचने का जो संभावित क्षेत्र है वो हो गया। इसके बाद इसके फोल्डिंग क्या है, इसके फोल्डिंग हो गई यानी कि जो हेल्प दी गई है जिसके कारण वो संभावित क्षेत्र से ऊपर निकल के आया है, ठीक है, ये इसके फोल्डिंग हो गई, यानी कि उसे एक, एक पाड़, एक ढांचा दिया गया, मतलब उसे उठाया गया, अपग्रेड किया गया, ठीक। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 7 का ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि इसके फोल्डिंग। क्लियर, तो ये हो गया इसके फोल्डिंग। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन प्याजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था को विशेषित करता है? फ्रेंड्स जो प्याजे की मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था है उसकी कौन सी एक विशेषता है, सीधा सीधा यहाँ पे ये पूछा गया है। फ्रेंड्स प्याजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास से संबंधित जो थ्योरी दी है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी, उसमें चार अवस्थाओं की ये बात करते हैं।
पहले की यदि हम बात करें तो यहाँ पे ये बात करते हैं जन्म से दो वर्ष की अवस्था, जिसे इन्होंने सेंसरी मोटर स्टेज कहा है। दूसरे की यदि हम बात करें तो दो से सात वर्ष की अवस्था, जिसे प्री ऑपरेशनल स्टेज कहा है, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था, यानी कि किसी भी बच्चे का जो संज्ञानात्मक विकास है चार अवस्थाओं में घटित होता है। पहले ही हो गया जन्म से दो वर्ष की अवस्था, दूसरी होगी दो से सात वर्ष की अवस्था जिसे प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। तीसरे की यदि हम बात करें तो सात से ग्यारह वर्ष की अवस्था जिसे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, यानी कि मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था। तो मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, इसी यही क्वेश्चन में पूछा गया है। चौथे की यदि हम बात करें तो ग्यारह वर्ष से जो ऊपर की अवस्था है, इन्होंने इसे फॉर्मल ऑपरेशनल स्पीच स्पीच कहा है, यानी कि औपचारिक क्रियात्मक अवस्था। ठीक है, तो फ्रेंड्स इन चारों अवस्थाओं में पियाजे के अनुसार किसी बच्चे का संज्ञानात्मक विकास घटित होता है। ठीक, तो यहाँ पे हम मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था की यदि बात करें, उसकी विशेषता की बात करें, तो इस अवस्था में, इस अवस्था मतलब सात से ग्यारह वर्ष की अवस्था में बच्चे में सबसे पहले तो तर्क आने लग जा, लग गया होता है। बच्चा जो सोचता है सिर्फ मूर्त चीज़ों के बारे में सोचता है, यानी कि उसके समक्ष जो भी कोई वस्तु है, जो भी चीज़ परमानेंट है, उसके बारे में वो तर्क कर सकता है, उसका चिंतन निर्धारित होता है। ठीक है, यानी कि अपने समक्ष जो वस्तु है उसके बारे में वो सोचता है। और हम बात करें तो कौन-कौन सी विशेषता हो गई, बच्चे में तर्क आ गया, जो उसके समक्ष वस्तु है उसके बारे में सोचता है। और हम बात करते हैं C C S, C C S university की बात नहीं कर रहे फ्रेंड्स हम यहाँ पे, यानी कि सी सी एस ये तीन और विशेषताएं उसमें आ गई होती हैं। सबसे पहले यदि हम बात करें तो कंजर्वेशन, ठीक है, कंजर्वेशन के बाद सी क्लासिफिकेशन, बच्चे में वर्गीकरण का। इसके बाद एस की बात करें तो सेरिएशन, यानी कि क्रम निर्धारण या फिर क्रमबद्धता का गुण विकसित हो गया होता है। ठीक है, तो कंजर्वेशन यानी कि संरक्षण, वो चीज़ों को संरक्षण कर पाता है। संरक्षण क्या है, क्लासिफिकेशन क्या है, सेरिएशन क्या है, इन सब चीज़ों को जानने के लिए आप पियाजे से संबंधित जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है उसे जाकर देख सकते हैं। लेकिन अभी आपके पास टाइम नहीं है, आप सिर्फ क्वेश्चंस को करिए, क्योंकि यहीं पर हम क्वेश्चन प्रत्येक कॉन्सेप्ट को करा रहे हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर टू, जिसमें संरक्षण और कक्षा समावेशन की बात हो रही है, यानी कि कंजर्वेशन एंड क्लास इंक्लूजन। तो क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि ये प्री, प्री ऑपरेशनल स्टेज नहीं, यानी कि कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज की यहाँ पे बात हो रही है, तो इसकी एक विशेषता रहेगी। बाकी यदि हम बात करें पहले की बात करते हैं तो ये फॉर्मल यानी कि ग्यारह वर्ष से ऊपर की अवस्था है, फॉर्मल संज्ञानात्मक अवस्था, उसकी एक विशेषता रहेगी।
अनुकरण ऑब्जेक्ट परमानेंस, तो ये जो रहेगी जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था सेंसरी मोटर की, उसकी एक विशेषता रहेगी। प्रतीकात्मक खेल विचारों की अनुत्क्रमणीयता की यदि हम बात करें तो ये प्री ऑपरेशनल स्टेज दो से सात वर्ष की अवस्था की विशेषता रहेगी। तो क्वेश्चन नंबर आठ का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही रहेगा। इसके साथ चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, ये रहा question number nine. Question number nine कहता है which of the following is a Piagetian concrete in the construct in the context of cognitive development of children. किसी बच्चे के संज्ञानात्मक विकास से संबंधित, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी प्याजे की संरचना है? प्याजे की संरचना है यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट से संबंधित। स्कीमा, अवलोकन अधिगम, अनुबंधन या फिर प्रबलन। फ्रेंड्स जब भी हम रीइंफोर्समेंट की बात करते हैं तो ये इसका संबंध स्किनर से है, ठीक है। कंडीशनिंग की बात करते हैं तो पावलोव का है। ऑब्जर्वेशनल लर्निंग की बात करते हैं तो ये अलग हो जाती है, लेकिन यहाँ पे जो बात रहेगी स्कीमा, स्कीमा प्याजे के से संबंधित है, प्याजे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट से संबंधित। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। वैसे अब हम बात करेंगे स्कीमा होता क्या है। फ्रेंड्स जब भी हम किसी बच्चे को सबसे पहले उसके मस्तिष्क, उसके माइंड में किसी कोई भी एक इन्फॉर्मेशन देते हैं, कोई भी एक जानकारी देते हैं, तो वो अपने माइंड, अपने मस्तिष्क में उससे संबंधित कुछ स्कीमा तैयार करता है, ठीक है। Schema basically set of information, वो उन इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करता है, गैदर करता है, एक ग्रुप बना लेता है, तो उन्हीं को हम स्कीमा कहते हैं, ठीक है। उसके साथ उसके बाद वो उसका एसिमुलेशन करता है, समायोजन करता है, धीरे धीरे वो चीज़ों को आत्मसात कर लेता है, ठीक है। यानी कि वो जानने लगता है कि ये कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन है। जैसे सबसे पहले उसे हमने बिल्ली के बारे में बताया तो वो अपने मस्तिष्क में बिल्ली से संबंधित स्कीमा तैयार करेगा, ठीक है। स्कीमा मतलब यानी कि उसने जाना कि बिल्ली के चार पैर हो गए, काला रंग हो गया, दो आंखें हो गई, इस तरह की जो संरचना हो गई वो बिल्ली की हो गई, ठीक है। तो वहाँ पे स्कीमा उसके माइंड में तैयार हुआ। धीरे धीरे और प्रोसेस के अकॉर्डिंग उसके संज्ञान में सारी चीज़ आ गई होती है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? आकलन का जो प्राथमिक उद्देश्य है वो क्या होना चाहिए? विद्यार्थी के लिए श्रेणी निश्चित करना, संबंधित धारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता एवं भ्रांतियाँ दूर करना। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट रहेगा। यदि हमें बच्चों का आकलन असेसमेंट करता करना है तो उससे संबंधित प्रत्येक अवधारणा को स्पष्ट करना चाहिए और उनकी भ्रांति दूर करनी चाहिए। इसके साथ question number eleven, question number eleven की यदि हम बात करें तो निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है? बुद्धि से संबंधित जो इंटेलिजेंस से संबंधित तो कौन सा एक सही रहेगा? यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे बिल्कुल सही रहेगा, बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का समूह है। यदि हम बात करें एक दो तीन तो ये सारे हट जाएंगे। बुद्धि की डेफिनेशन के अनुसार बुद्धि एक बहुआयामी है, बुद्धि में बहुत सारे कारक या तत्व हो सकते हैं। बारहवां क्वेश्चन, रूसी हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है। इसमें से काफ़ी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों को प्रदर्शित कर रहे हैं? रूही किसी एक प्रॉब्लम, एक समस्या का एक से अधिक समाधान खोजती है। कुल मिला के कोई एक ये प्रॉब्लम है, उसके कई समाधान, कोई सॉल्यूशन वो निकाल पाती है, ठीक है। एक ही समस्या के कई सॉल्यूशन निकाल पाती है और उसके वो जो है मौलिक होते हैं, कई उसमें से जो सॉल्यूशन है, समाधान है। तो रूही किन गुणों को प्रदर्शित कर रही है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो रूही है वो क्रिएटिव थिंकर है, यानी कि सृजनात्मक विचारक है। जब भी यानी कि इस तरह से एक समस्या के कई सॉल्यूशन प्राप्त कर पाए तो उसकी वो क्रिएटिविटी निर्धारित होती है वहाँ से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सृजनात्मक विचारक है वो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा, यानी कि फर्स्ट वाला। क्रिएटिविटी से ही संबंधित फ्रेंड्स यानी कि अपसारी चिंतन होता है, यहाँ पे अपसारी होता तो वो भी एक करेक्ट होता। तो फ्रेंड्स ये रहा बारहवें का पहला क्वेश्चन सही होता है। इसके साथ चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो लर्निंग प्रोसेस है उसमें यदि वंचित समूह के कुछ विद्यार्थी हैं और उनकी सहभागिता कम होने लगती है तो इस सिचुएशन में एक टीचर को क्या करना चाहिए? बच्चों को विद्यालय छोड़ने के लिए कहना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। ऐसी स्थिति, इस स्थिति को जैसी है ऐसी स्वीकार कर लेना चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। फिर टीचर का दायित्व क्या रह जाता है? इन विद्यार्थियों से अपनी अपेक्षाओं को कम करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए। ऐसी स्थिति में बच्चे की जो सहभागिता है कम क्यों रहे, कम क्यों हो रही है, ऐसी स्थिति में टीचर को चाहिए कि अपनी जो शिक्षण पद्धति है उस पर विचार करे तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार करने के लिए नए नए तरीके खोजें। तो तेरहवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके साथ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदहवां question, in an inclusive classroom a teacher dash individualised education plans. एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को, समावेशी शिक्षण की यदि हम बात करें या कक्षा की बात करें तो एक टीचर को अपनी शैक्षिक योजना से संबंधित क्या करना चाहिए? तैयार नहीं करने चाहिए, कभी-कभी तैयार करने चाहिए, सक्रिय रूप से तैयार करनी चाहिए या फिर तैयार करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए। तो समावेशी शिक्षा यानी कि, कि हम बात करते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन की, तो उसमें शिक्षक को जो उसकी शैक्षिक योजना है सक्रिय रूप से तैयार करनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इसके साथ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फ्रेंड्स यहाँ पे हम इस सेशन में फिफ्टीन क्वेश्चन ही करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट सिक्सटीन से आगे थर्टी यानी कि तीस तक हम करेंगे। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन रहेगा इस सेशन का, the primary characteristics of children with dyslexia includes. पठन वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्षण क्या हैं? यानी कि जिन बच्चों में डिसलेक्सिया जो पाया जाता है, डिसलेक्सिया एक अधिक अक्षमता है, लर्निंग डिसेबिलिटी है, तो उसकी कौन सी एक विशेषता है? या फिर जिन बच्चों में डिसलेक्सिया हो जाता है वो किसमें कमी महसूस करते हैं? न्यून अवधान विकार यानी कि अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर, या फिर divergent thinking, influence in reading, या फिर इनएबिलिटी टू रीड फ्लुएंसली, या फिर एक ही गति विषय कार्य को बार बार दोहराना। तो फ्रेंड्स, जब भी हम डिसलेक्सिया की बात करते हैं, ये जो लर्निंग डिसेबिलिटी है, इससे संबंधित धारा प्रभाव पड़ने में अक्षमता, बच्चे जो महसूस करते हैं एक इनएबिलिटी टू रीड इन्फ्लुएंसी, ये डिसलेक्सिया का संबंध सीधा सीधा रीडिंग से है। बच्चे को रीडिंग से संबंधित दिक्कत होती है और उसको समझने से संबंधित दिक्कत होती है। तो ये एक तरह की अधिगम अक्षमता है जिसमें बच्चे अच्छी तरह से रीड नहीं कर पाते। यदि हम बात करें न्यून अवधान विकार, तो ये एडीएचडी है यानी कि अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर, ये इसमें अलग तरह के एक डिसेबिलिटी रहती है बच्चों को, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का ऑप्शन 3 बिल्कुल करेक्ट होता है। फ्रेंड्स, आई होप यहाँ से सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हुए होंगे, प्रत्येक कॉन्सेप्ट को हमने क्लियर हुआ क्लियर किया। तो इसी के साथ हमारे इस सेशन को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, सेशन को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, क्योंकि उनको भी इससे थोड़ी बहुत हेल्प मिल सके। कीप लर्निंग, कीप सपोर्टिंग। इसके साथ मैं SP आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।